Jodhpur के नगर निगम के ट्रीटमेंट प्लांट के पास एक नाले में एक अज्ञात व्यक्ति के कटे हुए हाथ, पैर और शाम को कटा हुआ सिर मिलने से पूरे Jodhpur में हड़कंप मच गया था। इस सनसनीखेज हत्याकांड का Jodhpur पुलिस ने 48 घंटे में खुलासा कर दिया है। लेकिन पुलिस ने जो खुलासा किया है उसे सुनकर हर कोई हैरान रह गया। आज की कहानी है राजस्थान के Jodhpur शहर की। एक अज्ञात व्यक्ति के शव के टुकड़ों की सूचना जब पुलिस को मिली थी, तब सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंची और घटनास्थल का निरीक्षण किया गया। पुलिस जानना चाहती थी उसको किसने मारा है। फिर पुलिस ने शव के टुकड़ों को जिस थैलियों में फेंका गया था उस थैलियों की जांच की। तब उसमें से एक थैली आनंदपुर कालू और एक थैली मेड़ता सिटी के दुकान की थी। आनंदपुर कालू और मेड़ता सिटी पाली जिले और नागौर जिले में आते हैं। पाली जिले और नागौर जिले के गुमशुदा लोगों के बारे में जानकारी प्राप्त की तो पता चला कि 10 अगस्त 2020 को गुम हुए सुशील चौधरी की गुमशुदगी की रिपोर्ट 11 अगस्त 2020 को मेड़ता सिटी थाने में दर्ज हुई थी। गुमशुदा के फोटो और शव के चेहरे से समानता पाई जाती है। इस पर मृतक के मामा के बेटे राजेंद्र मंगोलिया ने कटे हुए सर को देखकर पुष्टि करते हैं, यह सुशील चौधरी ही है। परिवार से आगे की पूछताछ पर पता चलता है सुशील चौधरी की शादी 2023 में सीमा के साथ हुई थी और वह पेशे से कृषि विभाग में सरकारी कर्मचारी था। लेकिन पुलिस के सामने अभी एक बड़ा सवाल था, आखिर ये सरकारी कर्मचारी से किसी की ऐसी क्या दुश्मनी हो सकती है जिसके कारण चरण सिंह को इतनी दर्दनाक मौत मिली। पुलिस वाले सुशील चौधरी का मोबाइल नंबर पूछती है और मोबाइल नंबर का सीडीआर निकलवाती है। कॉल रिकॉर्ड के अनुसार सुशील चौधरी के मोबाइल पर जिस नंबर से आखिरी बार फोन आया था वो नंबर किसी और का नहीं बल्कि उसकी पत्नी सीमा का था। इसके अलावा पुलिस को कॉल डिटेल में ऐसा कोई संदिग्ध नंबर नहीं मिलता है जिस पर पुलिस शक कर सके। कॉल रिकॉर्ड को देखते हुए पुलिस का शक उसके पत्नी पर ही जाता है। अब पुलिस भी सीमा के मोबाइल नंबर का सीडीआर और लोकेशन निकालती हैं, तब पता चलता है सीमा का मोबाइल लोकेशन और सुशील चौधरी का आखिरी लोकेशन में समानता पाई जाती है। अब पुलिस को यकीन हो जाता है सीमा ने ही इस वारदात को अंजाम दिया होगा।
पुलिस सीधे सीमा के पते पर पहुंचती है, वहां से उसे पुलिस स्टेशन लेके आती है। पुलिस सीमा से सख्ती से पूछताछ करती है। पुलिस पूछताछ में जो कहानी सामने आई वह हैरान कर देने वाली है। डीसीपी धर्मेंद्र सिंह यादव ने बताया कि मृतक की पत्नी और दो साली और एक साली के दोस्त ने मिलकर युवक की हत्या की थी। पति का सिर्फ इतना कसूर था कि वह अपनी ही पत्नी से वैवाहिक संबंध बनाने को दबाव डाल रहा था, जबकि पत्नी समलैंगिक थी और वह इस कारण अपने पति के साथ शारीरिक संबंध बनाना नहीं चाहती थी, जिसके चलते सुशील चौधरी और उसकी पत्नी सीमा में अनबन चल रही थी। इस झगड़े के चलते पत्नी ने अपनी बहनों के साथ मिलकर उसकी हत्या कर दी। हत्या के बाद इलेक्ट्रिक कटर से शव के छह टुकड़े कर दिए थे। सबूत छिपाने के लिए पति के शव के टुकड़े नाले में बहा दिए थे। जो प्लान बनाया था वो पूरी तरह फेल हुआ। साजिशकार और उसके सारे मोहरे अब पुलिस के हिरासत में आ गए।